हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो ये ओडीआई सीरीज़ होने जा रहा है, जिसका मैच नंबर वन खेला जाएगा कल, यानी आज शाम सात बजे। तो उसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो अगर आप देखेंगे तो खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको पॉइंट टू पॉइंट हर एक प्लेयर का डिटेल्ड एंड लॉजिकल एनालिसिस समझाया जाएगा। कौन से खिलाड़ी का सिलेक्शन कब आपको करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, किस प्लेयर के ऊपर आप रिस्क लेके उसे ट्रम्प पिक के तौर पे यूज़ कर सकते हो और कब कर सकते हो और क्यों करना है। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिससे कि अगर आप स्मॉल लीग टीम बना बना रहे हो या ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो आप अपनी टीम बेहतर से बेहतर बना पाओगे ये वीडियो देखने के बाद। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, बस पूरा वीडियो ज़रूर देखना। ये जो मैच है वो खेला जाएगा बारबाडोस के ग्राउंड पे। कैसा रहता है ये पिच, पहले हम उसकी बात करते हैं। ओवरऑल स्टैटिकल व्यू देखेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, फिर मैं आपको इसका हिस्टोरिक नेचर भी बता दूंगा। ओवरऑल चौवालीस मैचेस यहाँ खेले जा चुके हैं ओडीआई के। 235 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। स्कोरिंग पैटर्न आप देखो, मैक्सिमम टाइम 250 से लेकर 299 के बीच में 14 बार, उसके बाद सबसे ज़्यादा बार 200 के बिलो स्कोर भी गया है। ठीक है, अब देखो रिसेंट फाइव मैचेस यहाँ पे हम देते देखेंगे, जिसमें न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज़ वाले मैच में अच्छा स्कोरिंग हुआ था। बाकी के जो चार मैच है, यहाँ 190 बना, ठीक है, यहाँ पे 212 बना, यहाँ पर एक सौ सतासी बना, उसके अलावा यहाँ पे एक सौ बावन बना। तो बाकी के जो चार मैच है वो लो स्कोरिंग में, एक मैच हाई स्कोरिंग हुआ है। ठीक है, अगर हम बात करें जो पांच मैचेस हमने देखे उसके स्पिनर और पेसर्स की रेशियो की, तो उन पांच मैचेस में स्पिनर्स ने बत्तीस तो पेसर्स ने पैंतालीस। अब जो मैं आपको बताता हूँ ऑल ऑलवेज की जो कैरेबियन साइड के ग्राउंड होते हैं वो सिमिलर टू एशियन कंडीशन होते हैं, यानी वहाँ पे भी आपको थोड़ा बहुत स्पिन देखने मिलेगा। ओवरऑल कभी-कभी ऐसा होता है कि जब फ्रेश विकेट होता है तो स्टार्टिंग में उतना स्पिन देखने नहीं मिलता, बट यहाँ पे आपको अगर स्पिनर 10 ओवर के बाद भी आ रहा है तो उसको टर्न मिलने की संभावना रहती है। तो यहाँ पे आप स्पिनर से एक्सपेक्ट रख सकते हैं, स्पेशली जो विकेट टेकिंग स्पिनर है। ठीक है, इसके अलावा जो स्कोरिंग की बात करें तो ओवरऑल यहाँ पे जो वेस्ट इंडीज़ की टीम है वो थोड़ी सी एक अनप्रिडिक्टेबल टीम है। अगर उसमें से दो बल्लेबाज भी चल गए तो वो 300 अबव स्कोर करेंगे, या फिर अगर वो जल्दी आउट हो गए तो 150 के बिलो भी जा सकते हैं। तो उनका प्रिडिक्शन करना थोड़ा मुश्किल है। इंडियन टीम अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो वो एक अच्छा स्कोर सेट करके जा सकते हैं, अदरवाइज़ आपको ये देखने मिलेगा ओवरऑल एक बैलेंस विकेट, जो इसका बैलेंस विकेट फ्रॉम बैलेंस वो सॉरी इन टर्म्स ऑफ जो बैट्समैन डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ, बॉलिंग डिपार्टमेंट से आपको डिटेल में समझाया तो बैट्समैन डिपार्टमेंट से न्यूट्रल विकेट मान के चल सकते हो, लेकिन जो टीम स्ट्रेंथ है वो जो मैंने अभी बताया, इंडिया अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो हो सकता है एक अच्छा स्कोर सेट कर दे, और वेस्ट इंडीज़ की टीम अनप्रिडिक्टेबल है तो उनका कुछ बता पाना थोड़ा मुश्किल रहता है क्योंकि स्कोर काफ़ी फ्लक्चुएट करता है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान देना है। इसके अलावा पिच रिपोर्ट, पिच से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आता है आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आना चाहिए। उसके बेस पे आप चेंजेस कर सकते हो। आपको एनालिसिस इस तरीके से बताया जाएगा कि पिच अगर स्लो ना रही तो आपको कौन से खिलाड़ी नहीं लेने, और अगर स्लो रही तो कौन से खिलाड़ी ले सकते हो, नहीं ले सकते हो, ये मैं आपको समझाते हुए चलूँगा। ओवरऑल हेड टू हेड की बात करें तो 135 मुकाबले खेले जा चुके हैं, 70 मुकाबले इंडिया ने जीता और तिरसठ मुकाबला वेस्ट इंडीज़ ने जीता हुआ है, ठीक है। टेस्ट रैंकिंग आप, सॉरी ये ओडीआई रैंकिंग आप देखते हुए चल सकते हो। दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो। वेस्ट इंडीज़ की टीम में तीन लेफ्ट हैंडर्स हैं, अगर हिटमायर, अथनाजे और काइल मेयर्स तीनों खेलते हैं तो। इंडियन टीम में इतने ज़्यादा लेफ्ट हैंडर है नहीं, नीचे है ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव। ईशान किशन की जगह संजू सैमसन को मौका मिल सकता है, बाकी मोस्टली यही टीम होनी चाहिए, ठीक है। और वेस्ट इंडीज़ की टीम में भी आप देख सकते हो कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन ऑफ स्पिनर है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। इंडिया टीम की प्लेइंग इलेवन की बात करें, मोस्टली प्लेयर्स इंडिया के इंपॉर्टेंट है, टीम स्ट्रेंथ को भी देखते हुए। इंडियन टीम के जो मोस्ट रिसेंट फॉर्म है वो आपके सामने, जैसे रोहित शर्मा का लास्ट तीन ओडीआईज में देखोगे, लास्ट पाँच ओडीआईज में तो एक में फिफ्टी है और एक में हंड्रेड है, बाकी दो मैचेस में थर्टी प्लस है और एक मैचेस में फ्लॉप है। इस तरीके से ओवरऑल हर एक प्लेयर का आपको रिसेंट स्कोर देखने मिलेगा। यहाँ पर शुभमन गिल का भी एक शतक आया हुआ है, विराट कोहली का भी अच्छा स्कोरिंग है, सूर्य कुमार यादव फ्लॉप रहा है लास्ट तीन ओडीआईज में थ्री जीरो है। इसके अलावा हार्दिक पांड्या का मोस्टली अच्छा स्कोर देखने मिलेगा क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। यूजी चहल का टी ट्वेंटीज़ में फॉर्म ठीक ठाक है, शार्दुल ठाकुर का फॉर्म भी ठीक ठाक है, मोहम्मद सिराज का भी फॉर्म ठीक ठाक है, उमरान मलिक ने लास्ट तीन मैच में छः विकेट निकाले हुए हैं ओडीआईज में। इंडियन टीम ये रिसेंट फॉर्म है। इंडियन टीम के जो मेन बॉलर रहने वाले हैं, जो पाँच दस दस ओवर पूरे कराने के चांसेस रखते हैं, देखो वो है रविंद्र जडेजा, यूजी चहल, जिस टाइप की ये विकेट है उसके अकॉर्डिंग, उसके अलावा मोहम्मद सिराज। बाकी उमरान मलिक हो सकता है कुछ ओवर शेयर कर जाए, पाँच से छः ओवर डाले। शार्दुल ठाकुर हो सकता है सात से आठ ओवर डाले। अब जो ये ओवर शेयर करेंगे वो सीधे सीधे जाएगा हार्दिक पांड्या के खाते में। या तो ऐसा भी हो सकता है कि अगर यूजी चहल महंगे साबित हो रहे हैं या जडेजा महंगे साबित हो रहे हैं, वैसे तो उनके ओवर नहीं कटने चाहिए इस पिच को देखते हुए, बट अगर वो महंगे साबित हो रहे हैं तो उनके ओवर कट सकते हैं और वो फिर हार्दिक पांड्या के खाते में ही जाते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। इसके अलावा पावर प्ले के गेंदबाज है मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक, साठ ठाकुर। डेथ में मोहम्मद सिराज ऑलमोस्ट श्योर है, बाकी ठाकुर, हार्दिक पांड्या और अदर्स कोई भी हो सकता है जिसकी इकोनॉमी अच्छी रही, ठीक है। वैसे ठाकुर को आना चाहिए इस टाइप के विकेट पे, मुझे लगता है कि ठाकुर भी एक अच्छे पिक हो सकते हैं, स्पेशली डिफरेंशियल पिक। क्यों वो मैं आगे डिस्कस करके बताऊंगा। इंडियन टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, यहाँ पे मैंने एक चीज़ ऐड की हुई है, जैसे ईशान किशन का स्टैट्स देखना है तो चौदह मैच की तेरह इनिंग में पाँच सौ दस रन है, तैंतालीस का एवरेज है, तीन फिफ्टीज़ बनाई है, एक हंड्रेड बनाया हुआ है, ठीक है। इवन एक डबल हंड्रेड भी अगर आपको याद हो तो। इस तरीके से ना आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो और जिसका अच्छा स्टैट्स है, जैसे विराट कोहली, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, तो इनको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है, जो आपको ईजी विजिबल होगा कि आपको पहचानने में आसानी होगी कि किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा और किस प्लेयर का नहीं। सूर्य कुमार यादव का रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब है ओडीआई के फॉर्मेट से अगर आप देखोगे तो। उसके बाद हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, इन तीनों का रिकॉर्ड बेहतर है। अगर अक्षर पटेल खेलते तो इनका रिकॉर्ड देख सकते हो, सैंतालीस इनिंग में अट्ठावन विकेट है, बीस की एवरेज रन से दो फिफ्टीज़ भी जड़ चुके हैं। इसके अलावा बॉलिंग से बात करें तो कुलदीप यादव यदि खेलते हैं, लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिनर है, बहुत अच्छी खासी इनकी एक रैपो बनी हुई है स्पिन डिपार्टमेंट में, बस ये है कि रेगुलर खेल नहीं रहे, तो इनका स्टैट्स भी आपको अच्छा दिखेगा। इसके अलावा मुकेश कुमार लिस्ट ए में चौबीस इनिंग में छब्बीस विकेट है, जयदेव उनादकट सात मैच में आठ विकेट है, थोड़ा रिकॉर्ड एवरेज है इनका। इसके अलावा टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, बिल्कुल फ्री है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, क्योंकि आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट होती है हम यहीं देते हैं, बार बार वीडियो बना के डालना पॉसिबल नहीं हो पाता है। और वेस्ट इंडीज़ की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं Brandon King, Kyle Mayers, Shai Hope, Romario Shepherd, Oshane Thomas लंबे समय बाद वापसी कर रहे हैं, उसके बाद अल्जारी जोसेफ, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बट हिटमायर का भी रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, इनको हल्के में मत लेना। के कार्टी और अथनाजे ने काफ़ी अच्छा खासा इंप्रेस किया हुआ है यंग लेवल पे, मैं आपको भी बताऊंगा इन्होंने क्या किया हुआ है जब हम एनालिसिस करेंगे तो, ठीक है। तो ये कुछ इनके प्लेयर्स हैं, रिसेंट फॉर्म आप देख फॉर्म देख सकते हो, जैसे ब्रेंडन किंग एक सेवेंटी सिक्स और एक हंड्रेड का स्कोर है, काइल मेयर्स का एक फिफ्टी सिक्स है, बाकी एवरेज स्कोर है। उसके बाद के कार्टी ने लास्ट मैच में एटी सेवन किया था, जो अभी इनका मैच चल रहा था। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखेंगे अथनाजे ने टेस्ट मैचेस में ठीक ठाक स्कोरिंग की हुई है। रोमारियो सेफर्ट का ठीक ठाक एक मैच में तीन विकेट है। हुसैन थॉमस का ये टी ट्वेंटीज़ में स्कोर है, ठीक है। अल्जारी जोसेफ ने भी ठीक किया हुआ है, दो दो विकेट निकाले हैं ऑलमोस्ट हर मैच में। यासीन कारिया है, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यानिक कारिया सॉरी। इसके अलावा जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है वो बता दिया, अब कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है, कितने ओवर की बॉलिंग करता है। तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं एज बॉलर्स अगर हम बात करें तो Romario Shepherd, Oshane Thomas, Alzarri Joseph और यानिक कारिया, ये चार होने चाहिए, जिसमें इनके मेन स्पिनर रहेंगे यानिक कारिया। इसके अलावा ये लोग पॉवेल, अथनाजे और के कार्टी से बॉलिंग डलवा सकते हैं, जिसमें से अथनाजे के थोड़े ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। Even Kyle Mayers can also bowl, तो ये इनके पास बॉलिंग ऑप्शन है। तो ये चार के बाद ना ये चार, जिसमें से पॉवेल बहुत कम बॉलिंग करते हैं, ठीक है, और के कार्टी थोड़ा कम बॉलिंग करते हैं, तो ज़्यादा चांसेस है अथनाजे और काइल मेयर्स आपको पांचवें गेंदबाज के रूप में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अगर वर्स्ट कंडीशन रह रहा है, ये लोग की पिटाई हो रही है, तो आपको पॉवेल और कार्टी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। इसके बाद पावर प्ले में इनके पास अल्जारी जोसेफ, होसेन थॉमस है। डेथ में अल्जारी जोसेफ और ओथेन ओसेन थॉमस और रोमारियो सेफर्ट को आना चाहिए। बाकी देखो इनकी टीम कुछ भी अनएक्सपेक्टेड कर सकती है, बट जो लॉजिक से देखो कॉमन सेंस, तो ये दोनों को आना चाहिए डेथ में, ठीक है। और उसके बाद इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो। से होप का अच्छा स्टैट्स है, पचास का एवरेज है, ऑलमोस्ट हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड है। इसके अलावा ब्रेंडन किंग का अच्छा रिकॉर्ड है यहाँ पे, तैंतीस का एवरेज है, लेकिन मोस्टली इनका जो रिकॉर्ड है ना वो थोड़ा कमज़ोर टीम के अगेंस्ट आया हुआ है, मैं आगे बताऊंगा आपको। सिमरन हिटमायर थर्टी फाइव का एवरेज है, पाँच हंड्रेड है, पाँच और चार फिफ्टीज है, ठीक है। इसके अलावा अलिक अथनाजे पैंसठ का एवरेज है, एक मैच खेला हुआ है। रोमन पवेल थोड़ा एवरेज रिकॉर्ड रखते हैं, के कार्टी ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है, बट जितने भी खेले इंप्रेस किया हुआ है। इसके अलावा काइल मेयर्स पच्चीस मैच की तेईस इनिंग में छः सौ अट्ठारह रन है, इनका अच्छा स्टैट्स है। रोमारियो शेफर्ड का अच्छा स्टैट्स है। यहाँ पे अलजारी जोसेफ और ओसेन थॉमस का अच्छा स्टैट्स है। उन्नीस इनिंग में सत्ताईस विकेट लिया हुआ है ओसेन थॉमस ने, साठ इनिंग में एक सौ एक विकेट है अलजारी जोसेफ के। बाकी डोमिनिक ड्रेस अगर खेलते हैं तो लिस्ट में सत्ताईस मैच में अट्ठाईस विकेट है, बट ये थोड़ा रन्स बना लेते हैं, ये इनका थोड़ा एक एडवांटेज रहेगा। तो ये आप रिकॉर्ड देख लेना हर एक प्लेयर का, जिसका अच्छा है मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। हो सकता है ये ओसेन थॉमस की जगह एक एक्स्ट्रा स्पिनर खिला रहे हैं जो कि होगा जी मोटी। तो अगर जी मोटी खेलेंगे तो ओडीआई में चार मैच में चार इनिंग की चार मैच की चार इनिंग में अट्ठाईस विकेट ले चुके हैं, सॉरी अट्ठा आठ विकेट ले चुके हैं, ठीक है। तो ये देखते हुए चलना, क्योंकि अगर ये खेलते हैं तो ये भी इंपॉर्टेंट होंगे, स्पेशली इन सेकेंड इनिंग में ये पिच को देखते हुए। इसके बाद थोड़ा हेड टू हेड स्टैट्स देख लेते हैं। इंडिया की तरफ से विराट कोहली सिक्सटी सेवन का एवरेज रखते हैं, वहीं फिफ्टी सेवन का एवरेज है रोहित शर्मा। शुभमन गिल एक सौ तीन का एवरेज है, सत्ताईस का एवरेज है आई अक्षर पटेल। इसके बाद संजू सैमसन छत्तीस का एवरेज है, ठीक है। और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से शे होप का फोर्टी सिक्स का एवरेज है, अड़तीस का एवरेज है काइल मेयर्स का। तो इन दोनों का रिकॉर्ड अच्छा है। इंडिया की तरफ से मैक्सिमम प्लेयर्स का रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है। उसके बाद इंडिया की इंडिया की बात करें बॉलिंग से तो जडेजा उनतालीस उनतीस मैच में इकतालीस विकेट है, वहीं कुलदीप यादव पंद्रह इनिंग में छब्बीस विकेट है, यूजी चहल दस इनिंग में बीस विकेट है, सिराज छः इनिंग में नौ विकेट, हार्दिक पांड्या पाँच इनिंग में सात विकेट है, अलजारी जोसेफ बारह इनिंग में बीस विकेट है, ये वेस्ट इंडीज़ की तरफ से है। वेन्यू स्टेट्स की बात करें तो इंडियन टीम का यहाँ रिकॉर्ड मिलेगा नहीं, जो है वेस्ट इंडीज़ टीम का मिलेगा, जिसमें से Shai Hope, Hetmyer, Joseph, Kyle Mayers और यानिक कारिया, इनका रिकॉर्ड थोड़ा बेहतर है यहाँ पे। इसके बाद बॉलिंग से भी इंडियन टीम का रिकॉर्ड यहाँ नहीं मिलेगा, मिलेगा तो अलजारी जोसेफ नौ इनिंग में तेईस विकेट। अलजारी जोसेफ का हेड टू हेड और वेन्यू दोनों ही बढ़िया है। थोड़ा प्लेयर बैटल देख लेते हैं, जिससे कुछ खास कंक्लूजन निकलेगा नहीं इसमें, लेकिन फिर भी देखना हो तो रोहित शर्मा ने अलजारी जोसेफ को, सॉरी अलजारी जोसेफ ने रोहित शर्मा को इकसठ गेंदों में तीन बार आउट किया, इक्यावन रन दिए। विराट कोहली को अलजारी जोसेफ ने अड़सठ गेंदों में तीन बार आउट किया और अठहत्तर रन दिया है। बाकी ये सब एक एक बार आउट हुए हैं, जिससे कुछ खास कंक्लूजन निकलता नहीं है। इसके बाद ब्रेंडन किंग की बात करें तो यूजी चहल ने इनको दो बार आउट किया तेईस गेंदों में, और काइल मेयर्स यूजी चहल से दो बार आउट हुए हैं। मोहम्मद सिराज ने एक बार आउट किया, हार्दिक पांड्या ने एक बार, अक्षर पटेल ने एक बार आउट किया। रोवमैन पॉवेल को कुलदीप यादव ने छियालीस गेंदों में तीन बार आउट किया, सिर्फ सत्रह रन दिए। ये थोड़ा बैटल देखने लायक रहेगा। शे होप की बात करें तो इनका थोड़ा ध्यान देना, ये आउट जरूर हुए हैं लेकिन उन्होंने गेंदें बहुत ली हैं, तो ये उतना ज़्यादा इफेक्ट डालता नहीं है। जैसे यूजी चहल ने इनको एक सौ पैंतीस गेंदों में दो बार आउट किया है, तो वो एक सौ पैंतीस गेंदें लिए, उसमें अच्छी खासी पारी खेल सकते हैं, तो ये चीज़ें उतना महत्व रखता नहीं है। फिर भी अगर आपको देखना है आप देख सकते हो। हिटमायर को जडेजा ने एक सौ चार गेंदों में दो बार आउट किया, इवन एक सौ अट्ठाईस रन बनाए हंड्रेड प्लस की स्ट्राइक रेट से, तो ये मैटर करता नहीं है। कुलदीप यादव ने बहत्तर गेंदों में दो बार आउट किया इनको, लेकिन इन्होंने बयासी रन बनाए। और सिमरन हिटमायर, मैं आगे इनके बारे में बताऊंगा आपको। अभी हम चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस की तरफ। कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। से होप बेटर ऑप्शन रहेंगे, कंसिस्टेंट स्कोरर है, थोड़ा सा अभी फॉर्म उतना अच्छा नहीं है कि उतने रिलायबल हो, लेकिन फिर भी अपनी टीम के लिए मोस्ट ऑफ the time अच्छा स्कोरिंग करते हैं। स्पिन को भी बेटर खेल लेते हैं, औरों से उतना बेटर नहीं खेलते बट औरों से बेटर खेल लेते हैं अपनी टीम के कंपेरिजन में, जैसे काइल मेयर्स हो गए, ब्रेंडन किंग हो गए। ईशान किशन की बात करें तो ये खेलते हुए दिख सकते हैं, लेकिन मिडल ऑर्डर में खेलेंगे तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ। अगर ये ओपन करते हैं तो मैं फिर भी एक बार को सोचता लेने को, बट मिडल ऑर्डर में फर्स्ट बल्लेबाजी में कंसीडर करना हो तो कर सकते हो, अदरवाइज उतने अच्छे ऑप्शन मुझे लग नहीं रहे। संजू सैमसन मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे। उसके बाद बैटिंग सेक्शन से Virat Kohli must have pick, अभी टेस्ट मैच में भी अच्छा फॉर्म था और one of the most consistent scorer है, जो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको अच्छा स्कोर करके देंगे। रोहित शर्मा थोड़े से इनकंसिस्टेंट प्लेयर हैं, लेकिन फिर भी अभी टेस्ट मैच में काफ़ी अच्छी नॉक खेली है, तो स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि फॉर्म अच्छा है रिसेंटली, तो आप इनको मिस नहीं कर सकते हो। उसके अलावा टी ट्वेंटीज़ में एक मात फिर भी मैं छोड़ सकता था इनको, अगर टी ट्वेंटी मैच रहता तो टेस्ट में अच्छा फॉर्म होने के बावजूद भी, क्योंकि वहाँ पर ये अपना नेचर ही ऐसा बना चुके हैं कि ये हर गेंद को हिट करते हैं, बट यहाँ पर ये थोड़ा समय देंगे अपने आप को और हो सकता है अच्छी बारी खेल जाए क्योंकि फॉर्म भी अच्छा है। उसके बाद गिल को लिया है, गिल का भी टेस्ट मैच में फॉर्म उतना अच्छा था नहीं, बट यहाँ पे ये एक अलग लेवल के खिलाड़ी हैं और इनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा, अपने आप को काफ़ी टाइम प्रूव कर चुके हैं, तो इसलिए इनको आप स्मॉल लीग में देखो काफ़ी लोग आपको दिखेंगे कि कैप्टन वाइस कैप्टन भी रहेंगे काफ़ी लोग, काफ़ी ओपोनेंट के, तो आप इनको स्मॉल लीग में नहीं छोड़ सकते हो, ठीक है। ग्रैंड लीग में भले छोड़ना हो तो छोड़ सकते हो, बट मैं वो भी सजेस्ट नहीं करूँगा। सिमरन हिटमायर ये एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो लोअर ऑर्डर में आते हैं, स्पिन को बेटर खेलते हैं, ठीक है, और अच्छी हिटिंग एबिलिटी है, रिसेंट फॉर्म भी बेटर है और इनका एवरेज भी ठीक ठाक है, ऑलमोस्ट थर्टी प्लस का एवरेज है, तो कंसिडरेबल रहेंगे। अगर आपके पास कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, इसमें समझ नहीं आ रहा है कि आप किसको लें, तो इनके साथ जा सकते हो, ईजिली तीस चालीस रन बना के देके जा सकते हैं, ठीक है। लास्ट में अगर हिटिंग की ज़रूरत नहीं तो वही भी ये कर लेते हैं, ठीक है। और एशियन कंडीशन में ये अच्छा खेले हुए, मोस्टली आप इनका लास्ट दो ईयर का आईपीएल उठा के देखो, इन्होंने निचले स्तर में राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे बेटर बल्लेबाजी की है। उसके बाद ब्रेंडन किंग, ये अभी स्कोरिंग तो अच्छा कर लेते हैं, बड़ा स्कोर करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि मोस्टली स्कोर इनका जो है कमज़ोर टीमों के अगेंस्ट आया। अभी वर्ल्ड कप क्वालिफायर में भी आप उठा के देख लेना, इन्होंने कमज़ोर टीम के अगेंस्ट परफॉर्म किया है, बट जब मजबूत टीम आती थी तो ये परफॉर्म ज़्यादा नहीं कर पाते थे। तो मैं ज़्यादा भरोसा इन पर करता नहीं हूँ, बट ये कभी भी बड़ी पारी खेल सकते हैं, वो एबिलिटी है इनमें, तो लेके जा सकते हो। बट कमज़ोर टीम के अगेंस्ट ये फिर भी कंसिस्टेंट रह लेते हैं, लेकिन जब बात आती है मजबूत टीम की तो थोड़ा इनकन्सिस्टेंसी इनका दिखा हुआ है। आप इनके पिछले दस मैच उठा के देख लेना। उसके बाद रोमन पॉवेल की बात करें तो काफ़ी नीचे आते हैं, एवरेज बल्लेबाज है, हिटर टाइप के बल्लेबाज हैं, उतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेंगे। हो सकता है बॉलिंग से भी पॉइंट दे जाए, बट स्मॉल लीग में उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। Surya Kumar Yadav T twenty format के अकॉर्डिंग उतने बेटर बल्लेबाज है, बट ओडीआई फॉर्मेट के अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो उतने बेटर बल्लेबाज नहीं निकले हैं। इनका स्टैट्स भी देखोगे, नंबर्स काफ़ी ख़राब है ओडीआईज में, और मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट करता भी नहीं हूँ। इनका जो नेचर है वो ओडीआई में फिट बैठता नहीं है, हालांकि ये काफ़ी कोशिश भी कर रहे हैं, तो हो सकता है अच्छी पारी आ जाए, बट मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ। के कार्टी और अली अथनाजे, ये दो जो प्लेयर है ना, ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम कर सकते हैं, क्योंकि सबका नज़र रहेगा से होप पे और भी जो अदर प्लेयर्स है वेस्ट इंडीज़ के, काइल मेयर्स पे, इन सब पे। लेकिन अली अथनाजे, अगर इनकी जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन दिखाया है उसमें पांचवें गेंदबाज के रूप में काइल मेयर्स और अली अथनाजे खेलते हैं, तो अली अथनाजे आपके लिए एक अच्छे पिक हो सकते हैं। रिसेंटली इन्होंने बांग्लादेश में भी अच्छा किया हुआ था, जो एक यंगर लेवल पर क्रिकेट खेला, उसके बाद अभी टेस्ट मैच में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया और बॉलिंग का भी एक बैकअप रहेगा क्योंकि ऑफ स्पिन बॉलिंग डाल सकते हैं। तो ओवरऑल ये आपके लिए भी एक अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे, अगर आपको रिस्क लेना है आप बिल्कुल लेके जा सकते हैं। के कार्टी डिसेंट परफॉर्मर है, ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है तो हम ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते, लेकिन हाँ आने वाले समय में हो सकता है कि आपको एक वेस्ट इंडीज़ के लिए पॉजिटिव, ये क्रिकेट में पॉजिटिव पॉइंट दे सकते हैं ओवरऑल, ठीक है। तो इनको लेके जाना थोड़ा रिस्की रहेगा, लेकिन डिफरेंशियल पिक के तौर पे कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो। उसके बाद Hardik Pandya must have pick रहेंगे, स्पेशली इन फर्स्ट बल्लेबाजी, ठीक है। कभी कभी ये डेथ में गेंदबाजी भी करने आ जाते हैं, तो फर्स्ट गेंदबाजी में भी इनको छोड़ना रिस्की रहेगा, ठीक है। और उसके बाद जडेजा स्पिन के लिए अपनी टीम के लिए प्लस गेंदबाजी से सॉरी बल्लेबाजी से भी बैकअप रहेगा, तो ओवरऑल डुअल रोल रहेगा इनका भी। स्पेशली इन सेकंड गेंदबाजी आप इनको वीसी भी कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट बल्लेबाजी में फिर ये एनी टाइम प्रमोट भी हो सकते हैं फॉर हिटिंग, और बल्लेबाजी आने के ज़्यादा चांस रहेंगे, लॉन्गर फॉर्मेट का गेम है। उसके बाद काइल मेयर्स को लिया है। काइल मेयर्स, एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, ब्रेंडन किंग ना स्पिन के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं खेलते जितना अच्छा हिटमायर खेलते हैं और शे हॉप खेलते हैं। वहीं बात आई काइल मेयर्स की, तो ये ऑफ स्पिन के अगेंस्ट भी स्ट्रगल करते हैं और लेग स्पिन के अगेंस्ट भी स्ट्रगल करते हैं, तो इनका दिक्कत वहाँ पे कभी ख़त्म नहीं हुआ। और अगर ये विकेट स्लो हुआ ना तो ये थोड़ा और स्ट्रगल कर सकते हैं। अगर पावर प्ले में स्पिन लगाया रोहित शर्मा ने तो हो सकता है इनका गेम खत्म हो जाए, लेकिन अगर पावर प्ले में नहीं लगाया रोहित शर्मा ने स्पिन और वहाँ पे दस पहले दस ओवर तक इनिशियल फेस में यदि मॉइस्चर रहा ग्राउंड पे और यहाँ पे गेंद टर्न नहीं हो रही है तो हो सकता है इनको एक अच्छा शुरुआत मिल जाए, ठीक है। लेकिन चूंकि इनके पास बैटिंग बॉलिंग दोनों बैकअप रहेगा तो इसलिए डुअल रोल रहेगा, that's why मैंने स्मॉल लीग में पिक किया, ठीक है। बाकी अगर इनका दिन रहा ना तो ये बहुत कम गेंदों में बहुत ज़्यादा रन भी बना के चले जाते हैं। अक्षर पटेल मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे। रोमारियो शेफर्ड को मैंने लिया हुआ है सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे और जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन दिखाया सेम प्लेइंग इलेवन यदि खेलती है तो ये आपको डेथ में भी गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं फर्स्ट गेंदबाजी में, और बैटिंग बैकअप भी रहेगा। और अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी नहीं कर रही है और या फिर ये छठे नंबर के गेंदबाज खेल रहे हैं, लाइक नंबर ऑफ बॉलर्स जो इनकी टीम में अच्छे हैं और ये सिक्स नंबर बॉलर के रूप में खेल रहे हैं, तो शायद मैं इनकी जगह पे सिमरन हेटमायर को लेके चले जाऊँ या फिर किसी अदर प्लेयर को कंसीडर करूँ, मैं आगे आपको बता दूंगा। अभी के लिए इनको लिया हुआ है। उसके बाद Alzarri Joseph must have pick रहेंगे, इनका रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, मोस्ट ऑफ द टाइम ये अच्छे विकेट लेके जाते हैं, चाहे कोई भी इनिंग हो, लॉन्गर फॉर्मेट का गेम है, दस ओवर मिलेंगे, मस्ट have pick रहेंगे मेरे अकॉर्डिंग, थोड़े रन्स भी बना लेते हैं। मोहम्मद सिराज इस फॉर्मेट के रिसेंट टाइम में काफ़ी इंप्रूव किया हुआ इन्होंने अपने आप को और काफ़ी वो दिखा भी है ग्राउंड पे, इन्होंने लगातार विकेट्स निकाले और डेथ में भी आएंगे, इंडियन टीम के मेन गेंदबाज रहेंगे। उसके बाद कुलदीप यादव यदि खेलते हैं तो कंसिडरेबल रहेंगे, क्योंकि है तो ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज, बट प्रॉब्लम ये है कि इनका टीम का जो सिलेक्शन है ना, अंदर बाहर अंदर बाहर होते रहें, तो वहाँ पे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस का लैक हो जाता है, जिसकी वजह से मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं। स्मॉल लीग में चहल इनके ऊपर मैं प्रेफर कर सकता हूँ, क्योंकि चहल लेग स्पिनर है और चहल ने काफ़ी अपने प्लेयर बैटल में भी देखा होगा वेस्ट इंडीज़ के काफ़ी बैट्समैन को अच्छा खासा परेशान किया।
इसलिए मैंने चहल को लिया हुआ है। बट कुलदीप यादव भी स्मॉल लीग के एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे क्योंकि मोस्ट ऑफ the बल्लेबाज जो वेस्ट इंडीज़ के वो स्पिन को अच्छा नहीं खेलते, ठीक है। तो ये कंसिडर कर सकते हो, अगर इंडियन टीम चेज करे तो हार्दिक पांड्या की जगह पे ही कर सकते हो कंसिडर, लेकिन वो रिस्की रहेगा। लेकिन जहाँ पे आप एक टीम से तीन प्लेयर लेके जाना अलाउ रहता है और आठ प्लेयर ले सकते हो एक टीम से, वहाँ सेफर्ट की जगह पे ही मैं कुलदीप यादव को लेके जाऊँगा अगर ये खेलते हैं तो, ठीक है, अभी कंफर्म नहीं है। इसके अलावा यूजी चहल का बता ही दिया है। हुसैन थॉमस यदि खेलते हुए दिखते हैं तो डेथ में आ सकते हैं फर्स्ट इनिंग में, मिनी जीएल जीएल में कंसीडर कर सकते हो। लंबे समय बाद वापसी कर रहे हैं तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा। शार्दुल ठाकुर ये ऐसे गेंदबाज है जो ऐसे पिचेस पे अच्छा कर सकते हैं, स्लोअर वंस रहता है इनके पास, वेरिएशंस रहता है, और ऐसे गेंदबाज ऐसे विकेट पे अच्छा कर सकते हैं और थोड़ा रन्स भी ये बना लेते हैं और हो सकता है फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आ जाए। तो ये भी स्मॉल लीग के अच्छे पिक हैं, बट वही है कि टीम में फिट नहीं बैठ पाए क्योंकि ओवरऑल मेरे सारे प्लेयर हो चुके हैं। अब जहाँ पे आप तीन प्लेयर लेके जा सको ना एक टीम से, वहाँ सेफर्ट की जगह पे ठाकुर और अगर कुलदीप यादव खेले तो उनको लेके जा सकते हो। उसके बाद जी मोटी डोमेस्टिकली अच्छा किया हुआ है, नो डाउट इन्होंने काफ़ी इंप्रेस किया हुआ है रिसेंटली, ऐसे पिचेस पे ये भी अच्छे हो सकते हैं specially in second inning. But small league में मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ कि इंडिया के ज़्यादा विकेट गिरे, ठीक है, इसलिए मैंने नहीं लिया हुआ है, एक विकेट से ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। यानी कारिया थोड़े रन भी बना लेते हैं और हो सकता है अपनी टीम के लिए मेन स्पिन की भूमिका निभाएंगे, बट मैंने नहीं लिया हुआ है। वही रीज़न है कि मैंने इंडियन टीम के ज़्यादा विकेट गिरते हुए नहीं देखा है और इंडियन टीम के मोस्ट ऑफ द बल्लेबाज स्पिन को अच्छा खेल लेते हैं, इसलिए मैंने नहीं लिया। उमरान मलिक कभी भी ओवर कर सकते हैं, लेकिन ये विकेट टेकिंग बॉलर है, बस ये है कि थोड़े एक्सपेंसिव साबित होते हैं तो ओवर्स कट सकते हैं। तो हो सकता है अगर दो ओवर में इन्होंने ज़्यादा रन दे दिया तो तीन ओवर में इनका कॉन्फिडेंस लैक करेगा और फिर वो रन अगर एक विकेट भी मिल गया तो उतना ज़्यादा इंपैक्ट वो डालेगा नहीं, इसलिए मैंने नहीं लिया है। उसके बाद ड्रग्स खेलने के चांसेस कम है, जेडन सील्स भी खेलने के चांसेस कम है और मुकेश कुमार को भी खेलने के चांसेस कम है। तो जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कैप्टनसी मैंने कोहली को दिया, वाइस कैप्टनसी जडेजा को दिया। इफ़ अगर इंडियन टीम फर्स्ट गेंदबाजी करेगी तो शायद मैं जडेजा को कैप्टन वाइस कैप्टनसी ना दूं, तब मैं हार्दिक पांड्या या रोहित शर्मा या गिल में से किसी को दे सकता हूं। अभी के लिए जडेजा को किया है क्योंकि फर्स्ट बल्लेबाजी में बल्लेबाजी प्लस सेकंड इनिंग में गेंदबाजी भी अच्छी खासी करेंगे। इसके अलावा ग्रैंड लीग में, हाँ स्मॉल लीग में विराट कोहली, गिल थोड़ा रिस्की रहेगा, लेकिन गिल एक अच्छे ऑप्शन है। हार्दिक पांड्या और जडेजा ये लोग अच्छे ऑप्शन रहेंगे। हार्दिक पांड्या को चेजिंग में स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन मत रखना। इसके बाद जीएल कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो से होप रोहित शर्मा, काइल मेयर्स, इनको जरूर ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में एज कैप्टन या वाइस कैप्टन। ट्रम्प पिक के तौर पे Romario Shepherd, Shimron Hetmyer, के कार्टी अथनाजे, उमरान मलिक, शार्दुल ठाकुर, सबका आपको सिचुएशन समझाया हुआ है मैंने कि कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में आपके लिए अच्छा पिक हो सकता है। यदि आप स्मॉल लीग में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन थोड़े रिस्की रहते हैं ये प्लेयर्स, ठीक है। तो अगर आप रिस्क ले सकते हो तो कर सकते हो। बाकी ये जो टीम है ना, ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। ग्रैंड लीग की टीम आप ट्रम्प पिक का यूज़ करते हो और ये कैप्टन वाइस कैप्टन के जो ऑप्शंस बताएं इन पर रोटेशन करते हुए कर सकते हो। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि रोमारियो शेफर्ड को किस तरीके से हमें चेंज करना है। यहाँ पे आप ठाकुर को कब ले सकते हो, और लगा लाइक आप न्यू फॉर्मेट में खेल रहे हो तो यहाँ पे ठाकुर या कुलदीप यादव जो खेले उसको ले सकते हो, या फिर आप रोमारियो शेफर्ड की जगह पे सिमरन हिटमायर को लेके जा सकते हो, जहाँ पे आप सात चार का कॉम्बिनेशन ही बनाना चाह रहे हो और रोमारियो शेफर्ड नंबर सिक्स बॉलर खेल रहे हैं और प्लस इनका बैटिंग आने के भी चांसेस कम है और डेथ में भी ये गेंदबाजी तब अगर फर्स्ट गेंदबाजी ना आए तो डेथ में गेंदबाजी करने के चांसेस कब रहेंगे, कम रहेंगे, तब इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। ऐसे मैंने हर एक प्लेयर का बताया, तो अकॉर्डिंगली चेंजेस करेंगे आफ्टर टॉस कंडीशन देखते हुए। तो कंडीशंस आपको मैं टेलीग्राम पर शेयर करूंगा फ्री में, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, क्योंकि वहाँ पे जब आपको सारी अपडेट मिल जाएगी, लाइक टॉस अपडेट, क्या पिच रिपोर्ट है, कौन से प्लेयर में, कौन सी टीम में कितने नंबर ऑफ बॉलर खेल रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आइडिया लग जाएगा कि कौन कितना ओवर बॉलिंग डाल सकता है। तो अकॉर्डिंगली चेंज करेंगे, जो सारी चीज़ें समझाइए, ठीक है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जुड़ जाओ और ये सारी चीज़ें जब आपको पता रहेंगी आप खुद से अपनी टीम बना पाओगे, आपको किसी की टीम कॉपी करने की नीड ही नहीं पड़ेगी। तो होप करता हूँ आपके इन वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा, सीखा है तो एक लाइक कर देना, बाकी आ, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलता है अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।